हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल प्रैक्टिकली साइट विजिट में। दोस्तों, अपने मकान में किसी भी तरह का कोई भी स्ट्रक्चर में क्रैक हो या दीवार में क्रैक हो या प्लास्टर में क्रैक हो या टाइल में क्रैक हो या किसी भी तरह का कोई भी मेंटेनेंस का काम अगर किसी मकान में आ जाए तो ये कोई पसंद नहीं करता है। अधिकतर ये लोग चाहते हैं कि हमारा, हम जो भी कंस्ट्रक्शन में काम करवाते हैं वो सारा काम हमारा एक ही बार में हो जाए, हमें किसी तरह का कोई मेंटेनेंस का खर्चा या फिर कोई किसी तरह का अलग से किसी भी तरह का मटेरियल से लेके लेबर से लेके या किसी भी तरह का कोई भी खर्चा, ये लोग, कोई लोग ये नहीं चाहते हैं कि हम अपने मकान में अलग से इस इस चीज़ का खर्चा देवें। अब दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही होगा कि कॉलम एक स्ट्रक्चर डिज़ाइन होता है जो कि जिस पर छत का लोड आता है और जो भी फर्नीचर या सेमी फर्नीचर का जो भी लोड होता है वो कॉलम के ऊपर ही आता है। ठीक है, ये अधिकतर लोगों को पता होगा, लेकिन सबसे ज़रूरी जो हिस्सा होता है मकान के अंदर वो होता है कॉलम। मकान में कॉलम की जो ग्रेड ऑफ कंक्रीट है वो अलग अलग डिज़ाइनिंग होती है। कोई एम ट्वेंटी फाइव से करवाता है, कोई एम ट्वेंटी से करवाता है, कोई एक एक दो में करवाता है, कोई एक डेढ़ तीन में करवाता है, वो अलग अलग चीज़ें होती है। लेकिन आज की जो मैं आपको वीडियो बताने वाला हूँ दोस्तों, उससे आपके मकान में जो कॉलम आप भरोगे उस कॉलम की मजबूती पर उसका बहुत ज़्यादा असर होगा। दोस्तों, इस वीडियो में मैं जो आपको बताऊंगा उससे आप ये सहायता मिलेगी कि आपको मकान में किन चीज़ों का ध्यान रखना है जब भी आप कॉलम भरते हो। तो अगर वीडियो अच्छी लगे और वीडियो से अगर आपके मकान में कंस्ट्रक्शन में आप काम करवाते हो और कॉलम भरवाते हो, इससे आपको वीडियो से हेल्प मिले तो हमारे चैनल को लाइक शेयर एवं सब्सक्राइब जरूर करिए। ठीक है दोस्तों, तो जैसा कि ये कॉलम है, अब जैसा कि आपको पता होगा कि एम ट्वेंटी फाइव या एक एक दो या एक डेढ़ तीन में जो भी आप अगर कॉलम भरवाते हो, ठीक है दोस्तों, ये एक लिमिट होती है कि जैसे आपने कास्टिंग करा दी या भराई करा दी, ठीक है दोस्तों। अब भराई कराने के बाद में किन दो बातों का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। भराई करने के बाद में डी डी शटरिंग हो जाती है, जैसे फर्मा हट जाता है। एक तो ये देखिए आप, ये फर्मा लगा हुआ है, इसको भरने के बाद में इसका फर्मा हट जाएगा। जो भी आप कंक्रीट डालोगे उसके बाद में ये फर्मा खुल जाएगा। फर्मा खुलने के बाद में इस स्थिति में आ जाता है, वो देख सकते हैं आप, उस स्थिति में आ जाता है। अब आपको जो मैं चीज़ बताने वाला हूँ, आपको उस चीज़ पर विशेष रूप से ध्यान रखना। सबसे पहले जब भी आप कॉलम भर जाए तो पहली स्टेज ये रहेगी आपकी कि आप पूरे कॉलम में टाँचे लगवाइए। ये देखिए, पूरे कॉलम में आप टाँचे लगवाइए और उस कॉलम पर तारीख लिखिए। जिस भी कॉलम की आपने उस कास्टिंग की है, जिस भी दिन उस कॉलम को भरा है, उस दिन का तारीख लिखिए। तारीख लिखने से ये होता है दोस्तों कि जब भी आप सात से दस दिन तक उसकी तराई करते हो, सात से दस दिन का तारीख का आप अज्यूम कर लेते हो कि पच्चीस तारीख को अगर हमने भरा है तो दो तारीख से तीन तारीख तक इसकी तराई करनी है, पूरी अच्छी गच्चे तराई इसकी करनी है। इस ये कारण होता है तारीख लिखने का। दूसरा, टाँचे करने का कारण ये होता है कि टाँचे करने से जब भी आप इस पर प्लास्टर करते हो तो प्लास्टर और इसकी बॉन्डिंग जो है वो आपस में बहुत अच्छी रूप में ले लेती है, अच्छी तरीके से इसकी बॉन्डिंग बन जाती है। दूसरा कारण होता है टाँचे लगाने। अब जो मैं आपको मेन जो तीसरी चीज़ बताने वाला हूँ दोस्तों, तीसरी चीज़ ये होती है कि तराई। अब तराई का महत्वपूर्ण हिस्सा आपको सबको पता ही होगा कि मैं अधिकतर अपनी वीडियो में सबसे ज़्यादा फोकस तराई के ऊपर ही करता हूँ कि जितना ज़्यादा आप 80 से 90 परसेंट जो भराई है वो कॉलम अपनी मजबूती पकड़ लेती है जब आप इसकी तराई कर देते हो। तो तराई का जो सिस्टम होता है दोस्तों, वो तराई का सिस्टम ये होता है, कॉलम के अंदर आपको तराई दो तरीके से करनी है। एक तो आप जो होता है, जैसे मान के चलिए अगर ये कॉलम है, अगर एक कॉलम तो आप इस पर पाइप लगा के छोड़ देते हो तो ये दिन भर तराई होती रहती है, लेकिन फिर सूख जाता है, फिर आप इसकी तराई करोगे फिर सूख जाएगा, फिर इसकी तराई करोगे, वो एक अलग चीज़ होती है, वो चीज़ आपको नहीं करवानी है। अब क्यों नहीं करवानी है वो मैं आपको इसका कारण बताता हूँ। आप इसकी तराई कर देते हो, दस मिनट के अंदर ये कॉलम पूरा सूख जाएगा, फिर आप दो घंटे बाद इसकी तराई करोगे तो वो उस चीज़ में कास्टिंग में सबसे मेन जो इम्पोर्टेंट रूल्स ये होता है कि जब भी आप भराई करते हो तो भराई में हमेशा पानी की जो गुणवत्ता होती है, पानी की गुणवत्ता हमेशा कास्टिंग के लगी हुई रहनी चाहिए, बॉन्डिंग बनी हुई रहनी चाहिए, उसमें पानी रहना चाहिए, तभी कास्टिंग अपनी मजबूती पकड़ता है। क्योंकि कास्टिंग के अंदर सीमेंट, बजरी और छर्रा, ये तीनों का जो मिक्सअप होता है वो मिक्सअप पानी से ही मजबूत किया जा किया जाता है दोस्तों। इस चीज़ का आप विशेष रूप से ध्यान रखिए। इसलिए हम लोग ये बोलते हैं कि आप तराई को बिल्कुल गच्छ तरीके से रखिए, तराई को किसी भी तरीके से छोड़िए मत, उसको किसी भी तरीके से होल्ड मत करवाइए कि आप एक घंटा या दो घंटा आप तराई को रोक देते हो। तो दोस्तों तीसरी चीज़ के अंदर जो मैंने आपको तराई का रूप बताया है, तराई के रूप में एक तो जो मैंने आपको बताया वो होता है एक सिंगल कॉलम जिस पे बोरी नहीं होती है। उसी में तीसरी चीज़ में दूसरी बात यह है कि एक बोरी। अब बोरी जैसा कि आपको पता ही होगा कि बोरी हम इसलिए यूज़ करते हैं कि कॉलम जो होता है, कॉलम में प्रॉपर तरीके से पूरा गीला रखने के लिए उस पर बोरी लपेटी जाती है। बोरी लपेटने का मतलब ये होता है कि अगर बोरी पर पानी पड़ेगा तो वो बोरी भी गीली रहेगी और वो सीधा अपने कॉलम पर पानी फेंकती है, तो जिससे जो कुल मिला के कॉलम को गीला रखने के लिए उस पर बोरी बांधी जाती है। अगर बोरी गीली रहेगी तो कॉलम भी गीला रहेगा, ये कारण होता है बोरी का। लेकिन आपको बोरी की साइज़ क्या रखनी है दोस्तों, ये जो साइज़ है हमारी, ये आप देख सकते हैं इस वीडियो के अंदर, ये है दो से तीन एम एम की बोरी होती है। अब इसका सबसे बड़ा जो मेन कारण ये है कि ये बोरी दो से तीन एम एम की होती है, अगर ये गीला इसको करते हो तो ये बोरी एक घंटे या दो घंटे बाद में वापस सूख जाती है। ठीक है दोस्तों, तो इसका मेन कारण ये है कि एक तरह से जिस तरीके से हम उसमें तराई करा रहे थे कि ना के बराबर होती है, तो इसमें भी आप ना के बराबर ही समझो इस चीज़ को कि अगर आप उसके दस मिनट में तराई कर देते हो, पूरा गच्छ गीला कर देते हो, उसके बाद में ये वापस दो तीन घंटों के अंदर ये बोरी सूख जाएगी। तो सूखने का मतलब ये है कि फिर कॉलम पर पानी भी नहीं पड़ेगा, और कॉलम पर पानी नहीं पड़ेगा तो कॉलम अपनी मजबूती नहीं पकड़ता है। फिर वो बाद में फिर क्रैक भी आएगा, प्लास्टर में भी क्रैक आएगा, चुनाई में भी क्रैक आएगा, फिर वो सभी के अंदर ही क्रैक आएगा। तो इससे बचने के लिए दोस्तों आपको करना क्या है, जो आपकी दो से तीन एम एम की जो बोरी होती है, आप उस दो से तीन एम एम की बोरी को उपयोग ना करके तीन से चार एम एम की बोरी आती है दोस्तों। बाज़ार के अंदर तीन से चार एम की भी आती है, पाँच एम की भी आती है, छः एम की भी आती है, दस एम एम तक की बोरी आती है। जितनी मोटी आप बोरी अपने कॉलम में बांधोगे, ऑब्वियसली बात है कि उसको गीला रखने के लिए हमें बोरी को भी गीला रखना पड़ेगा। मार्केट में जो अधिकतर ये होती है बोरी, इसे हम कनी बैग भी कहते हैं, लेकिन जो बोरे होते हैं, बोरों का रूप ये होता है कि वो गच्छ गीले हो जाते हैं और गच्छ गीले होने के बाद में फिर जब कॉलम पर इसको बांधा जाता है तो वो कॉलम पर, कॉलम को भी पूरा गीला रखते हैं और गीला रखेंगे तो आपके कॉलम की मजबूती ज़रूर पकड़ेगा। ठीक है दोस्तों तो तीसरी बात में आप तराई का विशेष रूप से ध्यान रखिए। तराई मैंने आपको पूरी तरीके से समझा दी कि आपको तरीका क्या करना है। अब दोस्तों चौथी बात ये आती है कि कॉलम भर दिया, कॉलम भरने के बाद में उसकी तराई हो जाती है। ठीक है दोस्तों, अब तराई होने के बाद में अब तराई का टाइम पीरियड क्या रखना है, ये सबसे मेन कारण अधिकतर पूछा जाता है इंटरव्यू में कि तराई का, तराई आप एम ट्वेंटी फाइव की अगर करते हो या एम ट्वेंटी की कंक्रीट करते हो तो आपको तराई कितने दिनों तक, टाइम पीरियड तक इसकी होनी चाहिए। ये अधिकतर लोगों से मुझे क्वेश्चन भी आता है। तो मैं बता दूं दोस्तों, जितना मैक्सिमम, कई लोग कहते हैं जो ठेकेदार होते हैं या जो फ्रेशर इंजीनियर होते हैं वो कहते हैं कि सात सात दिन तक तराई होनी चाहिए, लेकिन ये बिल्कुल गलत है दोस्तों। सात दिन की तराई नहीं होनी चाहिए, जितना ज़्यादा मैक्सिमम आप तराई करा सकते हो, चाहे दस दिन की हो, पंद्रह दिन की हो, जितनी ज़्यादा आप, आपकी कैपेबिलिटी होनी चाहिए चाहिए तराई करने के लिए। वैसे तो मजबूती सात से दस दिन के अंदर अंदर पकड़ती है, लेकिन हम यही अधिकतर यही हमारी तरफ से कोशिश रहती है कि सात से दस दिन तक तो रखना ही रखना है, लेकिन जितना ज़्यादा बारह तेरह दिन जितना आप तराई कर सकते हो, मतलब उसका डबल मान के चलिए सात से चौदह दिन, चौदह दिन तक आप उसकी तराई अच्छी तरह से पूरी तरह से कराइए। दोस्तों आई होप वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगे और वीडियो से हेल्प मिले तो हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों।